आज गली गली अवध सजाएँगे, आज पग पग पलक बिछाएँगे, आज सूखे हुए पेड़ फल जाएँगे।
हैप्पी दिवाली भाई लोगों।
नैना भीगे भीगे जाएँ, कैसे खुशी ये छुपाएँ, राम आएँगे।
दिवाली खुल के मनानी है, ढील बिल्कुल देनी नहीं है। जो ज्ञान पेले उसी को पेल देना भैंस की आंख। और एक और बात, एक आध तिल्ली भाई सब पटाखे पे कम लगाओ तो चलेगा, लेकिन जो जलने वाले हैं ना भाई, उनको कम मत लगाना, उनकी जरूरत।
इकतीस तारीख को, यानी कि दिन वीरवार वाले दिन, गुरुवार भी बोल देते हैं, थर्सडे भी बोल देते हैं। इकतीस तारीख को एक तो ये नहीं पता लग पा रहा है, अभी तक लोग बटे हुए हैं, दिवाली इकतीस को मनाएं कि एक को मनाएं। भाई मेरे पास सॉल्यूशन है तुम लोगों के लिए, दोनों दिन मनाएंगे। ओके, दोनों दिन मनाएंगे ना यार। अबे गरीब थोड़ी हैं हम लोग यार, भाई हद होगी यार। त्योहार वाले दिन तो ना गरीब गरीब रहता है ना अमीर अमीर रहता है, सब समान होते हैं। और तुम्हें लगे कि भाई कोई दो दिन दिवाली नहीं मना पा रहा है तो जाके उसको भी थोड़े पटाखे वटाखे दिलाओ, हाँ, वो भी दो दिन मनाएगा। टेंशन नहीं लेनी है भाई, घबराना नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। भैंस की आंख तुम चाहे जो मर्जी कर लो भाई, सबसे ज्यादा ट्रॉफी भले ही csk के पास हो, mumbaiindians के पास हो, उसके बाद kkr के पास हो, Punjabi in the house guys, सबसे ज्यादा पैसे लेके भाई लोगों हम जाएंगे ऑक्शन के टेबल पे। हमारी परी तो भाई साहब दो चार बोरे भर के जाएगी वहां पे ऑक्शन में, किसी को नहीं छोड़ेंगे। viratkohli, Mahendra Baahubali Dhoni को छोड़ के, और मेरा गिरधारी लाल देख लो, कर दिया ना वही काम फिर दोबारा जिसका डर लग रहा था। और वो अय्यर का तो भाई बहुत गंदा काटा है भाई, बहुत गंदा काटा है भाई। अय्यर के लिए भाई मुझे सबसे ज्यादा पेन हो रही है, सबसे ज्यादा दुख हो रहा है, मैं सच्ची बता रहा हूं। इससे पहले कि मैं तुम्हारे साथ रूबरू हो जाऊं भाईजान, एक बारी कमेंट बॉक्स में जरा बता दो, कमेंट कर करके कौन कौन किस किस फ्रेंचाइज से आया हुआ है। आज कोई यारी दोस्ती नहीं चलेगी। आज इस लाइव में भाई साहब एक दूसरे के गले भी पकड़ सकते हैं हम लोग। जब बात देश की आती है तब हमें एक होना पड़ता है। हाँ, वैसे कोई शर्म लिहाज नहीं है भैंस की आंख, सीधी सी बात यह है। चश्मे निकाल देता हूं, मुझे तुम लोगों के साथ रूबरू होना है भाईजान। भाई देखो बात ऐसी है, सबसे बड़ी खबर मैं आप लोगों को दे देता हूं, सबसे बड़ी ब्रेकिंग दे देता हूं। शाहरुख खान ने बहुत कोशिश की, बहुत मेहनत करी दिन रात एक करके, लेकिन खान साहब रिटेन नहीं कर पा रहे हैं भरत जी को।
मुझे मालूम है बहुत ही पीड़ा हो रही होगी आप लोगों को ये बात सुन के, काफी दुख दर्द महसूस हो रहा होगा। मैं प्रमाण दे सकता हूं आप लोगों के भीतर काफी इस टाइम पे हृदय आप लोगों का कचोटा गया होगा, लेकिन भाई लोगों कई बार ऐसा होता है। देखिए भरत जी को सिर्फ और सिर्फ अडानी साहब ही देख सकते हैं। अब शाहरुख खान के बाद तो भाई उम्मीद कम है भाई लोगों, कोई बात नहीं। देखिए welcome भाई, सबसे पहले तो एक बारी जरा वीडियो को लाइक करके बताया करो कि भैया कार्यकर्ता हैं, खाम खा नहीं है। लाइक करके बता दिया करो। वैसे मुझे कहने की जरूरत नहीं पड़ती है, हाँ, क्योंकि मैंने कह के भी देख लिया, बिना कहे भी देख लिया, करना तुमने वही है, हाँ जो करना है मतलब कर देते हो अपने आप, वैसा मैं कह रहा हूं। और जो जो नया है वो सब्सक्राइब भी कर देना। नहीं, अय्यर उसके साथ दिल्ली में जब वो था, डीसी में जब था, वहां पे भी उसके साथ एक अच्छा ट्रीटमेंट नहीं हुआ था। पहले कैप्टन था, फिर इंजर्ड हुआ, फिर वापस आया, फिर निकाल ही दिया भैंस की आंख। चलो वो कोई बात नहीं भाई, हो गया। उसके बाद यार केकेआर में उस बंदे ने अपनी कप्तानी के अंडर भाई ट्रॉफी जिताई है, ठीक है, मास्टरमाइंड गौतम गंभीर, वो चंदू सर, वो सारी चीजें ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली जब कप्तान हार जाता है ना, अगर उसकी टीम हार जाती है, सबसे पहले गाली उसको पड़ती है भाई। तो ये बहुत ही ज्यादा गलत है। अगर ऐसी खबर सच है कि वो अय्यर को रिटेन नहीं कर पा रहे हैं केकेआर वाले, भले ही प्लेयर की कोई डिमांड थी नहीं थी, वो सारी बातें ठीक हैं। अच्छा मैं अब यहां पे बता देता हूं, एग्री और डिसएग्री कर देना इस बात में, क्योंकि मेरे से ज्यादा तुम लोग इन्वॉल्व हो ipl को लेके। एक तो आज ना मुझे ऐसा लग रहा है, दो दिन से ऐसा माहौल हो रखा है, मतलब ऐसा लग रहा है कहीं मुझे ही कोई रिटेन रूटीन ना कर ले, मुझे ही कोई ना बुला ले 200-300 करोड़ दे के, ऐसा माहौल हो रखा है भाई। घर पे बैठे बैठे तुम लोगों को भी लग रहा होगा भाई 50 लाख दे दे भाई, पानी ही पिला देंगे भाई, भाई कोहली भैया का बैग ही उठा लेंगे भाई, अगर दे दो 20-30 लाख रुपए दे सकते हो तो। ऐसा माहौल हो रखा है भाई एक तो। मैं यहां पे एक चीज बता देता हूं सबसे पहले, shreyasiyer या फिर अय्यर, shreyasiyer या फिर ऋषभ पंत, इनमें से एक पंजाब टीम का कैप्टन बनने वाला है। बताओ जरा, गलत तो नहीं कह रहा? ऋषभ पंत और shreyasiyer में से अगर उनकी टीमें उन्हें रिटेन नहीं कर रही हैं तो उस केस में एक बंदा कप्तान बनने वाला है पंजाब का। और अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है शायद shreyasiyer ही बनेगा, ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी बाद में देखेंगे। देखो अभी कप्तान तो डिसाइड नहीं होगा, जो जो ऑक्शन में जाएंगे वो तो ऑक्शन में पता लगेगा, उसके बाद पता लगेगा कौन क्या हो रहा है। दूसरी सबसे बड़ी बात भाई ये लोग ये है, एक बारी let's laugh guys moment हो जाए, क्योंकि ये वही है। और एक let's laugh guys moment है और एक बड़ी ही गुस्से वाली मोमेंट है। मुझे नहीं पता तुम लोग कितने भाई लोग हो जो चाहते थे कि rohitsharma Mumbai के लिए ही खेले।
देखो, जो कुछ हुआ, अगर तुम लोगों का वही नेचर है कि चले चले, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं की बात नहीं होती यार। लेट्स लाफ गाइज मोमेंट करो, मैं बताता हूं क्या है लेट्स लाफ गाइज मोमेंट। यार भाई, राहुल का भी जमीर जाग गया, केएल राहुल का। केएल राहुल ने पता क्या कहा? कहते हैं मेरा तो पर्सनल, मेरी तो पर्सनल इशू है। हाँ, पर्सनल और प्रोफेशनल है, ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं। अगेन मैं इस लाइव में जो भी कह रहा हूं सब सूत्रों के हवाले से मूत्र है, और मुझे सूत्रों के हवाले से मूत्र पे कितना यकीन है तुम्हें पता ही है। अगर मुझे यकीन होता तो मैं इससे पहले दस लाइव कर चुका होता ipl के ऊपर, जानबूझ के नहीं कर रहा भाई। जिसका मन कर रहा वही वो लिख रहा है आके, ये इधर चला गया, वो उधर आ गया, ये फलाने में चला गया, जिसका जो मन कर रहा है वो आ रहा है। एक, एक ने तो हद ही कर दी, मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहा है, करे भैया नितिन गडकरी कौन सी टीम से खेलेंगे। इतना यहां तक मतलब लोगों का माइंड जो है ना मतलब डिस्टर्ब हो चुका है। मैंने कहा तू रहने दे, तू घर पे पूजा पाठ कर, माहौल भी ठीक बना हुआ है, एक दिया लगा, और दिया लगाने के बाद मैंने कहा तू पूजा, तू हाथ जोड़ के बैठ जा। मैंने कहा नितिन गडकरी कौन सी टीम से खेलेंगे, हद होगी यार भाई, यार रोड ठीक नहीं बन रहे क्या? मैंने कहा चलो कोई बात नहीं भाई लोगों। राहुल का जमीर जाग गया भाई, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन मैं बिल्कुल खुश नहीं हूं कि गिरधारी भैया मुंबई इंडियंस में खेलेंगे। लास्ट ईयर जो हुआ था वो हार्दिक का तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी वो बनती थी, वो छोड़ो, उस पर तो हमने बहुत बात बात कर ली। वही वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी कि यार बड़ा भाई होने के नाते, छोटा होने के नाते हार्दिक और rohitsharma बड़ा भाई होने के नाते एक साल उसके अंडर खेल लिया जाता, उसके बाद अगले साल से कंटिन्यू कर लिया जाता है एज कैप्टन। मुझे लगता है उसमें सबकी इज्जत थी, सबकी इज्जत थी, कुछ भी एक परसेंट भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी थी। लेकिन वो बहुत ही ज्यादा वहां खिलारा डाला। लेकिन उसके बाद मुंबई इंडियंस की मैनेजमेंट ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी। तो अब देखते हैं क्या होता है। अभी तक तो खबर यही है भाई, बुमराह भी वही है, सूर्या भी वही है, ठीक है, और तुम्हारा रोहित भी वही है, तुम्हारा हार्दिक भी वही है। अनकैप्ड में वो शायद किसके साथ जाएंगे, वो उसके साथ जा रहे हैं शायद, वो लड़का है एक अपना बड़ा जबरदस्त खेलता है वो लड़का, हाँ, या तो वो निहाल के साथ जाए, निहाल अनकैप्ड ही है, हाँ, या वो एक और लड़का है यार दूसरा, मैं उसका नाम बोला, अ, नमन धीर, नमन धीर करके, या तो वो नमन धीर के साथ जाएंगे। वो बड़ा टैलेंटेड लड़का, उसने दो चार मतलब मैचों में बता दिया था, उस, उसके पास है वो इंपैक्ट है उसके पास बहुत बड़ा। दूसरी चीज भाई लोगों, सबसे पहले इधर देख लेते हैं, काव्या मरन बड़ी सोर्टेड है भाई। देखो काव्या मरन ने ये बता दिया, तुम ना उलझे रहो <laughs> भाई। लड़के और लड़कियों में क्या फर्क है भाई पता है? पता क्या फर्क है लड़के और लड़कियों में? लड़के क्या होते हैं ना, लास्ट डेट पे लगे रहते हैं पढ़ने पे, बिल्कुल जब ये होता है ना आखिरी तारीख है कल एग्जाम की, तब जाके किताब खोलेंगे और तब जाके मेन मेन चीजें देखेंगे। लड़कियों का क्या है ना, वो दो दिन पहले ही सारा कुछ कर चुकी होती है। वो, वो स्टैंड अप कॉमेडियन था एक, उसने बिल्कुल सही लिखा, सही बोला था, कहते हैं लड़कियों का यहां तक भी रहता है, ये दो बारी ना शीशे के सामने खड़े होके सारी रिवीजन भी कर चुकी होती है।
काव्य मरण का वही है भाई, एकदम आराम से सबसे पहले कर करा के बैठ गई भाई, वो कर करा के बैठ गई कि चलो जी ये है अपना।
ipl 2025 के लिए रिटर्न खिलाड़ियों की लिस्ट में भारत के पूर्व कप्तान और बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी और viratkohli की काफ़ी चर्चा हो रही है और इसके साथ ही rohitsharma, Jasprit Bumrah और suryakumaryadav वापस mumbaiindians में खेलने की चर्चा हो रही है और इस पर काफ़ी लोगों ने नाराज़गी जताई कि rohitsharma को अलग हो जाना चाहिए टीम mumbaiindians से और केएल राहुल और shreyasiyer को टीम से बाहर निकाल दिया गया है। shreyasiyer को रिटेन नहीं किया गया है के के आर ने, क्योंकि वो कप्तान रहते हुए ट्रॉफी जीता है।